सबसे पहले हम बात करते हैं जिप्सम के बारे में। इसको मैंने दो भागों में तोड़ा, तो एक बना जीप और एक बना सम। देखिए दोस्तों, जीप मतलब चलाने की जीप हम सबको पता है, और सम मतलब कोई डिजिट। जैसे कि मैं अगर बोलूंगा एक, एक तो हमको समझ में आता है विषम है, और दो मतलब सम है, तो ध्यान रखिएगा सम मतलब दो। जैसे कि हमारे दिमाग में इमेज बनती है कि जब भी सम आता है तो हम सोचते हैं कि दो। अब जीप दोस्तों जैसे थी, अब जीप को मैंने क्या करा दोस्तों, चुरा लिया। अब मैंने चुराया तो जिसकी जीप थी उसने क्या करा दोस्तों, मेरे ऊपर केस कर दिया। अब केस तो कर दिया मेरे ऊपर, तो हमारा दोस्तों ट्रिक निकल के आया केस, मतलब के से हमारा बना कैल्शियम और स से हमारा बना सल्फेट। जिप्सम का जो फॉर्मूले का जो रासायनिक नाम है वो है कैल्शियम सल्फेट। ध्यान से देखिए दोस्तों, जीप बना, जीप से स्टोरी जुड़ी कि मैंने उसकी जीप चुरा ली तो उसने मेरे ऊपर केस करेगा वो, तो केस, केस मतलब कैल्शियम सल्फेट। ठीक है, अब इसका केमिकल फॉर्मूला देखते हैं हम। तो कैल्शियम का फॉर्मूला होता है Ca और सल्फेट का होता है SO4। अब इसके अंदर पानी का कंटेंट होता है, अब वो कितना होगा, तो सम जो है वही हमको बताता है कि इसमें पानी का कंटेंट कितना होगा, सम होगा मतलब दो होगा। तो टू एच टू ओ, पानी का जो सूत्र होता है, जल का जो सूत्र होता है वो होता है एच टू ओ। तो कितना जुड़ेगा एच टू ओ इसके अंदर, सम मतलब दो। अगर यहाँ पर तीन जोड़ दूंगा मैं तो अलग फॉर्मूला बन जाएगा। वो स्पष्ट कर रहा है, खुद ही स्पष्ट कर रहा है नाम की सम जुड़ेगा, है ना, इससे हम कंफ्यूजन बिल्कुल भी हमको नहीं होगा। तो इसका क्या जिप्सम का फॉर्मूला बना दोस्तों, C A S O four dot two H two O, यही होता है हमारा कैल्शियम सल्फेट। चलिए अब मैंने क्या करा दोस्तों, इस कैल्शियम सल्फेट जो जिप्सम हमारा बना इसको मैंने 110 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करा। तो मैं अगर इसको गर्म करूंगा तो इसके अंदर पानी है, वाष्प बनकर उड़ जाएगा, ठीक है, वेपराइज हो जाएगा पानी। तो पानी उड़ गया और पानी कितना बचा यहाँ पर, सिर्फ हाफ बचा। देखिए C A S O four dot half H two O, सिर्फ ओनली हाफ एच टू ओ बचा है। ध्यान रखिए, बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं हमको, बार बार ये कंफ्यूजन होता है। पानी उड़ गया गर्म करने पर तो बचा कितना, हाफ। तो C A S O four half H two O plaster of Paris का फॉर्मूला होता है। तो ये दोनों फॉर्मूले बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं एक दूसरे को, हम आसानी से इसको याद रख सकते हैं इस ट्रिक के माध्यम से। देखिए गर्म करा हमने, जिप्सम को गर्म करेंगे तो पानी उड़ेगा, तो मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस में पानी कम होगा, है ना, इस तरीके से ध्यान रखिए। चलिए आगे और दूसरे हम अब फॉर्मूला देखते हैं। अगला आता है दोस्तों हमारा धोने का सोडा और खाने का सोडा का हम फॉर्मूला देखते हैं। देखिए दोस्तों, दोनों का फॉर्मूला बहुत ज्यादा सिमिलर है, हमको बहुत ज्यादा कंफ्यूज करेगा, तो मैं आपका कंफ्यूजन दूर करता हूं। ध्यान रखिए, दोनों के रासायनिक नाम में सोडियम कार्बोनेट आता है, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। अब किसी एक के रासायनिक नाम में बीच में आता है बाय, सोडियम बाय कार्बोनेट। अब वो कौन सा होगा, ध्यान से दोस्तों ट्रिक सुनिए आप। अगर मैं किसी के यहाँ पर खाना खाने जाता हूं तो मैं खाना खाने के बाद बाय बोलूंगा, ठीक है, उसको। अगर कपड़े धोने के बाद मैं बाय बोलूंगा क्या, ऑब्वियस सी बात है नहीं बोलूंगा, खाना खाने के बाद ही मैं उसको बाय बोलूंगा। तो देखिए दोस्तों ऐसे कि मैंने खाना खाया, खाना खाने के बाद मैंने उसको बोला बाय बाय, तो खाने के इसमें जुड़ेगा बाय।
ध्यान रखा आपने, धोने के इसमें बाय नहीं जुड़ेगा, सिर्फ खाने के इसमें जुड़ेगा, क्योंकि खाना खाने के बाद हम बाय बाय बोलते हैं किसी को भी, किसी के यहाँ खाना खाने गए तो खाना खाने के बाद क्या बोलेंगे, बाय बाय अब मैं जा रहा हूँ। तो सोडियम बाइकार्बोनेट जो होगा वो खाने का सोडे का फॉर्मूला होगा और धोने का सोडा जो होगा वो सोडियम कार्बोनेट होगा। तो ये दोनों नाम बहुत कंफ्यूज करते हैं, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। चलिए अब इनका हम देख लो फॉर्मूला देख लेते हैं हम इनका हम N A two C O three dot ten H two O और N A H C O three. अब आप जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर कि धोने का सोडा है, तो यहाँ पर मतलब पानी बहुत चाहिए, तो ऐसे ध्यान रखिएगा कि धोने का सोडा जो है उसके लिए धोना है कपड़े हमको, तो 10 बाल्टी पानी लगता है, तो 10 बाल्टी पानी लग रहा है, मतलब 10 पानी चाहिए हमको। तो H2O जो होता है वो पानी का फॉर्मूला होता है, मतलब टेन एच टू ओ। तो ये किसका फॉर्मूला होगा दोस्तों, सोडियम कार्बोनेट का होगा, ठीक है। अब देखिए N A H C O three लिखा है, मतलब इसके अंदर H जो है वो बिल्कुल बीच में घुस के बैठ गया, जैसे कि वहां पर बाय बैठा था, सोडियम कार्बोनेट के बीच में क्या हुआ, बाय घुस गया था, इसके बीच में क्या हो गया, Na और CO3 के बीच में H घुस गया, तो NaHCO3 जो है वो हमारा बन गया सोडियम बाइकार्बोनेट। इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। एक और ध्यान रखिएगा दोस्तों, खाने का नमक जो होता है उसका फॉर्मूला होता है NaCl, जो हम डेली बेसिस पे यूज करते हैं नमक, उसका फॉर्मूला बताया मैंने आपको NaCl, ये बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन। सोडियम क्लोराइड। चलिए आगे और हम फॉर्मूला देखते हैं। अब हम बात करते हैं बूजा चूना और ब्लीचिंग पाउडर की। इन दोनों को नाम को याद करना मैं आपको थोड़ा कंसेप्चुअली बताऊंगा। डेली बेसिस पे जो हम बिल्कुल यूज करते हैं उस चीज के हिसाब से मैं आपको इसको जोड़ के रिलेट करके बताऊंगा और आप आसानी से इसको याद रख लेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं बूजा चूना की। अब सबसे पहले हम लेते हैं चूना। चूने का फॉर्मूला होता है CaO। इसको आपको याद रखना होगा कि चूने का फॉर्मूला जो है वो होता है CaO। अब दिवाली के दिनों में हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, चूना लेते हैं और उसमें पानी मिलाते हैं और दीवार पे लगा देते हैं, इसी को बोलते हैं बूजा चूना। तो देखिए, चूना प्लस पानी मिलाया और दीवार पे लगा दिया, मतलब बूजा चूना बन गया हमारा बूजा चूना। अब इसका केमिकल फॉर्मूला देखते हैं हम। देखिए, चूने का फॉर्मूला आपको पता है CaO होता है, पानी का फॉर्मूला H2O होता है, मैंने आपको बता रखा है H2O पानी का फॉर्मूला। अब इन दोनों को मैंने मिलाया तो देखिए CaO plus H2O, मतलब दो तो हो गए H और दो हो गए O, तो मैंने इसको लिख दिया CaOH का होल ट्वाइस। तो फॉर्मूला देखिए दोस्तों क्या बना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसको क्या पढ़ेंगे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसी को बोलते हैं बूजा चूना। अब मैं बात कर रहा हूं ब्लीचिंग पाउडर की। ये तो आपने समझ लिया बूजा चूना कैसे बना, आसानी से आप देख सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस करेंगे एक दो बार आपको आसानी से याद रह जाएगा। अब हम बात करते हैं ब्लीचिंग पाउडर की। देखिए, अब हमको बूजा चूना से हम ब्लीचिंग पाउडर बनाएंगे, तो ब्लीचिंग पाउडर है वो, उसके अंदर पानी तो होगा नहीं कुछ भी, पर बूजा चूना के अंदर पानी रहता है। तो सबसे पहले हम बूजा चूना में से पानी निकाल लें। जब दोस्तों मैं बूजा चूना में क्लोरीन मिलाऊंगा तो पानी निकाल लूंगा उसमें से, ठीक है। ये एक ट्रिक होती है कि बूजा चूना में से अगर पानी निकालना हमको तो उसके अंदर क्लोरीन मिला दो। तो मैंने क्या करा दोस्तों, बूजा चूना प्लस क्लोरीन मिलाया, तो उसके अंदर से क्या हुआ दोस्तों, ब्लीचिंग पाउडर बन के आ गया और पानी बाहर निकल गया।
देखिए दोस्तों CaOH का होल ट्वाइस बुझा चूना हो गया, इसके अंदर हमने क्लोरीन मिलाया Cl2 मिलाया तो हमारा क्या बन गया, एक पानी निकल गया अलग से, H2O एक पूरा अलग निकल गया मॉलिक्यूल H2O का, और CaOCl2 रह गया सिर्फ, तो वही बन गया हमारा ब्लीचिंग पाउडर। ऐसे इनका नाम याद करना दोस्तों बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, बट हमने कंसेप्चुअली इसको पढ़ा है तो हम आसानी से याद रख लेंगे। एक दो बार कॉपी में अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, मैं कह रहा हूं कि आप बिल्कुल भी नहीं भूल पाओगे। तो बूझा चूना और ब्लीचिंग पाउडर इस तरीके से हम याद रख सकते हैं। तो इसको क्या बोलेंगे, CaOCl2 को क्या बोलेंगे, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ये इसको बोलते हैं ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है ये, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और बूझे चूने का क्या है रासायनिक नाम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, तो CaOH हमारा बन गया बूझा चूना और ब्लीचिंग पाउडर बन गया हमारा CaOCl2। इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। चलिए आगे और हम इंपॉर्टेंट केमिकल फॉर्मूले लेते हैं अब। देखिए दोस्तों, हम याद करेंगे अब सिंदूर और लाफिंग गैस के फॉर्मूले को, जो कि इंपॉर्टेंट है। अब सिंदूर को याद करने का तरीका मैं आपको बताता हूं। क्या हुआ कि मेरे से एक लड़का पढ़ने आया, बोलता सर मुझे आप जीएस पढ़ा दो हिंदी में। तो मैंने बोला हिंदी में जीएस पढ़ना है, मतलब जनरल स्टडी पढ़ना है उसको। तो मैंने बोला ठीक है, मैं हिंदी में जनरल स्टडी पढ़ा देता हूँ तुमको, पर एक कंडीशन है कि तुम पूरा मुंह पे सिंदूर लगा के आओगे। तो बोले कि सर ऐसा कैसे चलेगा। मैंने बोला अगर हिंदी में जीएस पढ़ना है तो सिंदूर लगाओ, तो वो सिंदूर लगा के आ गया। तो दोस्तों क्या मैंने बोला उसको, हिंदी में जीएस पढ़ना मतलब एच जी एस, ये सिंदूर का फॉर्मूला है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। लाफिंग गैस को याद करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद भी होगा, बट हम कंफ्यूज जाते हैं और भूल जाते हैं। एक लड़का था, उसने लाफिंग गैस सुन ली, तो सूंघने के बाद वो क्या हुआ, हंसने लगा। जैसा आपको दिख रहा है कि वो हंस रहा है, इतना हंसा इतना हंसा कि उसकी एक आंख गिर गई। ठीक है, अब एक आंख उसकी गिर गई, तो मैंने कहा कि यार ऐसे ऐसे तो अच्छा नहीं लगेगा बिना आंख का। तो मेरे पास एक लेटर रखा था इंग्लिश का एन, मैंने वो एन लेटर इसके लगा दिया आंख की जगह पर। ठीक है, तो मैंने क्या करा, आंख की जगह पर उसके एन लेटर लगा दिया, तो ये बन गया दोस्तों एन, और उसका नाक दिख रहा होगा आपको, वो बन गया टू और बन गया ओ, मतलब एन टू ओ दिख रहा है आपको दोस्तों। ये हमारी है लाफिंग गैस। इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम जल गैस और प्रोड्यूसर गैस की। देखिए ये दोनों भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जल गैस और प्रोड्यूसर गैस। सबसे पहले हम बात करेंगे जल गैस के बारे में। जल गैस का रासायनिक फॉर्मूला देखते हैं। तो जल से स्पष्ट है दोस्तों एच टू ओ, मैंने उसको ब्रैकेट में बंद कर दिया है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों कैसे बनेगा जल गैस का फॉर्मूला, थोड़ा सा ट्रिकी है। अब जल जो होता है, पानी जो होता है वो बहता है, तो इसमें से क्या हुआ, H2 जो है वो बह के निकल गया और बाहर जाके चला गया, ये ऐसा बह गया, तो H2 जो है वो बह गया।
बहने के बाद दोस्तों क्या हुआ, देखिए आपको दिख रहा होगा, ध्यान से देखिए, ये बीच में जो ब्रैकेट का लगा होता है उसको मैंने बना दिया प्लस। तो अब फॉर्मूला क्या बन गया, C O plus H two, C O plus H two, यही हमारा जल गैस है। C O plus H two को हम क्या बोलेंगे, जल गैस बोलेंगे। और जब मैं इस एच टू की जगह एन टू लगा दूंगा तो ये बन जाएगा हमारा producer gas. C O plus N two ये हमारा हो जाएगा प्रोड्यूसर गैस। तो दोनों में कंफ्यूजन होता है कि C O plus H two किस में आता है और C O plus N two किस में आता है। तो हम आसानी से देख सकते हैं कि एच टू ओ का फॉर्मूला था, उसी से हमने क्या करा, ट्रिक के माध्यम से हमने बना लिया। चलिए इन दोनों को भी हमने अच्छे से समझ लिया। आगे हम बात करते हैं दोस्तों फिटकरी की। अब ये फिटकरी का फॉर्मूला याद करना तो पॉसिबल नहीं होता है दोस्तों, कंफ्यूजन होता है बार बार हमको। तो ऐसे ध्यान रखिए कि सबसे लंबा फॉर्मूला है, आपको अलग से चार ऑप्शन में दिख जाएगा और इसका नाम भी बहुत लंबा होता है, potassium aluminium sulphate, K two S O four dot L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O. अब फिटकरी जो होता है, कभी कभी अगर मान लो कंफ्यूजन के लिए आपको बड़ा दो फॉर्मूला दे दे तो ऐसे ध्यान रखिएगा कि फिटकरी जो होती है वो पानी को साफ करती है और उसको बहुत सारे पानी को साफ कर देती है, तो ट्वेंटी फोर एच टू ओ मतलब बहुत ज्यादा पानी, ऐसे ध्यान रख लीजिएगा। अब दोस्तों मैं आपको एक इंपॉर्टेंट टिप्स बताता हूं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कैल्शियम सल्फेट। अब ये इसको नाम को देख के आपको क्या समझ में आ रहा है, कैल्शियम सल्फेट मतलब केस, और केस कब हुआ था, जब मैंने उसकी जीप चुराई थी, याद है? और जीप से हमारा बना था जिप्सम, तो जिप्सम कैल्शियम सल्फेट, जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, C A S O four two H two O, ठीक है। सम आता है उसके अंदर तो सम आता है। अब ऐसा कैसा सिमिलर एक फॉर्मूला और है, बट आपको वो कंफ्यूज करेगा बहुत ज्यादा। देखिए कौन सा, copper sulphate, calcium sulphate, copper sulphate, ये हमको एग्जाम में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन करेंगे, पैदा करेंगे, ठीक है। तो अब कंफ्यूजन हो जाएगा हमको बार बार, तो उसके लिए अब एक टिप्स सुन लीजिए ध्यान से। कॉपर सल्फेट को बोलते हैं नीला थोथा, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं ये जो आपको दिख रहा है जिप्सम का फॉर्मूला, इसके अंदर सीए की जगह अगर मैं कॉपर लगा दूं और टू एस टू ओ तो आएगा नहीं इसके अंदर, क्योंकि सम तो है ही नहीं, स्पेशली उसके नाम में आना चाहिए सम, तभी हम सम लगाएंगे। मतलब क्या बना दोस्तों, विषम बनेगा, और विषम हम क्या लगाएंगे यहाँ पर, पांच लगाएंगे एच टू ओ। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, C U S O four five H two O, ये बन जाता है हमारा नीला थोथा, ठीक है। अब ये दोनों भी अगर ऑप्शन में आ गए तो भी हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ध्यान रखिए calcium sulphate, gypsum, C A S O four, two S two O, आपको याद ही है, मैंने ट्रिक के माध्यम से बता दिया। जो कंफ्यूजन पैदा करेगा वो है कॉपर सल्फेट, जो कि उसको नीला थोथा बोलते हैं, ध्यान रखिए। उसका फॉर्मूला होता है C U S O four five S two O. चलिए अब दोस्तों हमने ट्रिक के माध्यम से सारे हमने अच्छे से याद कर लिए, अब हम लगाएंगे टेस्ट।
दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, सोडियम धातु का संग्रह निम्न में डुबोकर किया जाता है। ये मैंने आपको बताया नहीं है, बस इसको मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। सोडियम जो धातु होती है उसको हम क्या रखते हैं, ऐसे हवा में खुले में नहीं रखते हैं, उसको हम केरोसिन में रखते हैं, मिट्टी के तेल में रखते हैं, केरोसिन में। तो ध्यान रखिएगा, ये मैं आपको स्पेशली बता रहा हूँ अभी, है ना, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और आप वैसे भी ध्यान रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है आपके साथ में। चलिए अब आते हैं मेन रासायनिक फॉर्मूले। देखिए, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। अब धोने का सोडा है दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि 10 बाल्टी पानी लगेगा, क्योंकि धोना है हमको कपड़े तो बहुत पानी चाहिए, तो 10 बाल्टी पानी लगेगा। एक लोटा आपको बी ऑप्शन दिख रहा है, देख के हम समझ गए और ऑप्शन लगा दिया हमने बी, बिल्कुल सही है इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा, साधारण नमक का रासायनिक नाम है। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या होगा? मैंने आपको बताया था खाने का नमक NaCl होता है, जो कि साधारण नमक है। इस साधारण नमक का रासायनिक नाम NaCl, सोडियम क्लोराइड, मतलब ऑप्शन लगेगा इसका डी। चलिए आगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र होगा। देखिए फ्रेंड्स, प्लास्टर ऑफ पेरिस हमने कब बनाया था? जब हम जिप्सम को 110 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करा था और पानी उड़ गया था, मतलब जिप्सम में टू एच टू होता है, ठीक है, और हमने जब उसको गर्म करा तो पानी उड़ गया, मतलब टू एच टू ओ से कम वाला, मतलब हाफ एच टू रह गया था, तो आंसर होगा इसका ए। अब कितना कंफ्यूजन है देखो इस चारों ऑप्शन में, मतलब जिसने अगर थोड़ा ट्रिकी देख रखा होगा तो वही स्क्रॉल कर सकता है, बाकी तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे यहाँ पर देख के आप। अब देखिए डी वाला ऑप्शन, ये C U S O four five S two कर दिया, ये नीला थोता डाल दिया यहाँ पर, ठीक है। सी ऑप्शन में तो थ्री एस टू कर दिया और C S O four two S two ये जिप्सम का बी दे रखा था, तो हमने तो देखो ट्रिक से याद कर लिया, तो हमने लगा दिया ए ऑप्शन, बिल्कुल सही होगा ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जिप्सम का रासायनिक सूत्र होगा। जिप्सम का क्या होगा दोस्तों, देखिए जैसे कि नाम में स्पष्ट है सम, तो सम होगा तो टू एस टू ओ वाला, तो बिल्कुल ये आंसर होगा इसका बी। इस तरीके से हमने इसको सॉल्व कर लिया। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का। देखिए अब रासायनिक नाम निकालना है हमको, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था दोनों का रासायनिक नाम सेम होता है, किसका, प्लास्टर ऑफ पेरिस और जिप्सम का, बस डिफरेंट होता है वो जल कंटेंट में उनका, पानी कितना पानी देखना है बस हमको। तो इसका रासायनिक नाम होगा दोस्तों, केस हो गया था मेरे ऊपर तो केस, केस से हमारा बना कैल्शियम सल्फेट, तो कैल्शियम सल्फेट इसका ऑप्शन होगा ए, बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नीला थोता है, निम्न में से नीला थोता कौन है? अब देखिए वो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन पैदा करता है हमको जिप्सम के फॉर्मूले में। जिप्सम का होता है दोस्तों केस हो गया था तो कैल्शियम सल्फेट, और इसका होता है दोस्तों कॉपर सल्फेट, ठीक है। सी ए की जगह आया था सी यू, तो इसका आंसर होगा ए।
ठीक है, तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट टिप्स में बताया था स्पेशली नीला थोथा को कैसे याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों सिंदूर का रासायनिक फॉर्मूला। देखिए सिंदूर जैसे आपके दिमाग में आएगा आपको याद आ जाएगा कि सर ने सिंदूर का फॉर्मूला कैसे निकाला था कि सिंदूर लगा के आओगे तभी मैं हिंदी में जीएस पढ़ाऊंगा, तो आंसर होगा इसका ए। ठीक है, H G S. Laughing gas का फॉर्मूला होता है, देखिए आप N two O, N O two, N two O two, कितना कंफ्यूजन है। तो हमने दोस्तों कैसे देखा था कि एक मुंह आकार था, वो बहुत ज्यादा हंस रहा था, देखिए बना के देख लेते हैं अपन, ठीक है, ये, और इसका ऐसा नाक था, ठीक है, और ये बहुत ज्यादा हंस रहा था। अब इतना हंसा इतना हंसा कि इसकी आंख गिर गई थी और इसकी जगह मैंने क्या लगा दिया था, एन लगा दिया था, तो ये बन गया हमारा एन टू और ओ, एन टू ओ मतलब इसका आंसर होगा बी। इस तरीके से डायग्राम बना के हमने इसको सॉल्व कर लिया। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये वाला ध्यान रखिएगा, लाफिंग गैस पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो आप इसको ध्यान रखिए।